Hello everyone, hope you all are doing well. Today we are going to start with part 2 of chapter 5 which is fundamental rights. हमने Article 18 तक डिस्कस कर लिया था। आज हम डिस्कस करेंगे फ्रॉम Article 19 से which is right to freedom. Article 19 के अंदर ही आपके क्लासीफाइड है सिक्स टाइप्स की फ्रीडम। जैसे आपका फर्स्ट है freedom of speech and expression, कि आपको बोलने का अधिकार मिलेगा स्पीच एंड एक्सप्रेशन का। पर इसमें क्या है, आपके कुछ लिमिटेशंस हैं या आपका जो राइट है वो एब्सोल्यूट नहीं है। इसकी देखो क्या लिमिटेशंस हैं। Article 19 clause 2 of Indian constitution empowers करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। किसे एम्पावर्स कर रहा है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को to impose reasonable restriction. Reasonable restriction होती है जो कोई भी अगर आप पे रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हैं वो रीजनेबल जब भी कहलाई जाएगी जब सरकार आपको इसका रीज़न देगी, रैशनल देगी कि मैंने ये रिस्ट्रिक्शन लगाई इसलिए लगाई है। ये नहीं कि अपनी मन मर्जी से रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकती। वो रिस्ट्रिक्शंस क्या होनी चाहिए, आपकी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस होनी चाहिए। On the right of freedom of speech and expression में किस किस नाम पे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लग सकती है? सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट, कि अगर आप ये नहीं आपको बोलने का अधिकार है तो आप स्टेट की सिक्योरिटी के खिलाफ ही बोले जा रहे हो। Friendly relation with foreign powers, कि आप हमारे फ्रेंडली रिलेशन है फॉरेन पावर्स का यूएसए के साथ, सोचो हमारे फ्रेंडली रिलेशन है, ये नहीं कि मैं फ्रीडम ऑफ स्पीच में यूएसए को गंदी गंदी गालियाँ निकालना शुरू कर दूँ या फिर मैं कुछ नेशनल सिक्योरिटी के विरुद्ध बोलना शुरू कर दूँ, ऐसे नहीं कर सकते। तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन किस बेस पे निकालेंगे? पब्लिक पीस, मैं दंगे नहीं भड़का सकती, मेरा बोलने का अधिकार है, मैं ये नहीं बोल सकती आज हम बसें जला देंगे, सड़कों पे लाठी चार्ज हो जाएगा, फिर ऐसे ऐसी चीज़ें नहीं हम बोल सकते। पब्लिक भी, मोरालिटी और एथिक्स, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, मतलब कोर्ट के पे भी लग सकता है हमारा, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग जाती है हमारे पे अगर हम किसी जज वगैरह के बारे में उल्टा सीधा बोलना शुरू कर देते हैं कोर्ट में खड़े होके। तो ये क्या आपके रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं, ये डिफाइंड होती है by courts of the country. ये कौन डिसाइड करेगा रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन? कोर्ट डिसाइड करते हैं। फ्रीडम ऑफ प्रेस भी आ जाती है। Article 19 of Indian constitution does not make a separate mention of freedom of press. इसने कोई सेपरेट मेंशन नहीं दिया है फ्रीडम ऑफ प्रेस का। At the time of framing कर रहे थे ना जब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को, कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स डिमांड करा था सेपरेट मेंशन करने के लिए, पर इसकी सेपरेट मेंशन नहीं करा था। इसके अंदर देखो, thus there were no necessity of making a separate constitutional amendment. Article 361 A था, उसे इंसर्ट कर दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर, जिसमें क्या आ गया, press has given the power to publish an account of the proceeding of Indian parliament and state legislature. कि पार्लियामेंट में अगर कोई प्रोसीडिंग चल रही है, आप देख सकते हो लोकसभा चैनल बना रखा है आपका, राज्यसभा पे आपका एक चैनल है, तो इसमें क्या आपको प्रोसीडिंग दिखाते हैं ना कि कौन सा बिल कैसे पास हो रहा है, तो ये उन्हें फ्रीडम है। कौन से आर्टिकल के तहत? 361 ए के तहत। राइट टू इंफॉर्मेशन, आपके पास एक राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट भी पास हुआ 2005। इसका मतलब देखो क्या है राइट टू इंफॉर्मेशन, आपको क्या है अपना जानने का अधिकार है।
आप एक जागरूक नागरिक हैं। इससे क्या होएगा, करप्शन रुक जाती है, अकाउंटेबल होती है सरकार। Freedom of speech and expression में इसे काउंट करा जाता है, therefore citizen can not deprived of this right. ठीक है, गवर्नमेंट, और आप किससे ले सकते हो इन्फॉर्मेशन, ये नहीं कि आप किसी पड़ोसी का पूछ रहे हो कि ये इनके फैमिली मेम्बर्स कितने हैं, ये कौन है, ऐसे नहीं हम पूछ सकते। राइट टू इन्फॉर्मेशन में हम क्या चीज़ पूछ सकते हैं, पब्लिक अथॉरिटी से पूछ सकते हैं। पब्लिक अथॉरिटी मतलब जो सरकार जवाबदेही होती है। ठीक है, हम आर टी आई किस पे लगाते हैं, पब्लिक अथॉरिटी पे लगाते हैं हम, ये आपको पता होना चाहिए। आर टी आई हम किसी, मैं नहीं लगा सकती राम शाम पे आर टी आई नहीं लगा सकता, राम गवर्नमेंट किसी ऑफिस पे लगा के आर टी आई फिर शाम के बारे में पूछ सकता है, वो डायरेक्ट उस पर नहीं लगा सकता। ठीक है, ये है। और फिर इसमें भी एक्सेप्शन होती है कि हम किसी की पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं मांग सकते, ये सब कुछ। उसके बाद देखो आ जाता है आपके पास freedom to assemble peacefully without arm, assembly की फ्रीडम मिलती है आपको। देखो right to speech and expression है, ये ना एक फार्मूला सा बना देते हैं। देखो कैसे स्पीच एंड एक्सप्रेशन होता है, उसके बाद कौन सी होती है आपकी फ्रीडम, असेंबली की होती है, फिर एसोसिएशन होती है। तो इस तरीके से छः फ्रीडम है, प्रोफेशन की भी मिलती है आपकी, ट्रेड की भी है आपके पास, रिसाइड की भी है। उसके बाद फ्रीडम टू फॉर्म एसोसिएशन, मतलब कि आप इकट्ठे हो सकते हो बी विदाउट आर्म्स के, आप असेंबली क्रिएट कर सकते हो। थर्ड आपकी है freedom to form association and union, trade unions वगैरह बना सकते हो आप, एसोसिएशन बना सकते हो, सभाएं चला सकते हो आप, वो बना सकते हो, अग्रवाल सभा बना दी जैसे आपने, यूनियंस बना दिए, ट्रेड यूनियन, स्टूडेंट यूनियन है, तो आप ये भी फॉर्म कर सकते हो। पर इस पर भी कुछ लिमिटेशन है कि आप पब्लिक ऑर्डर हो गया, एथिक्स हो गया, इनके खिलाफ कोई यूनियन नहीं बना सकते। ये जैसे अलकायदा वगैरह जो बना लेते हैं, आई एस आई एस, तो इलीगल है, तो ये नहीं हम बना सकते, ये टेररिस्ट यूनियन नहीं बना सकते आप। ठीक है, freedom to move freely throughout the territory of India, मतलब कि आप कहीं भी जा सकते हो टेरिटरी ऑफ इंडिया में, कहीं भी घूम फिर सकते हो। पर जैसे कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स एरिया होता है, ट्राइबल एरिया है, उनके अपने रूल है, तो ये लिमिटेशन है कि आप ट्राइबल एरिया पे नहीं जा सकते, परमिशन चाहिए होती है। ठीक है, ये लिमिटेशन है। Freedom to reside and settle in any part of the territory of India, कि हम जो है रिसाइड कर सकते हैं और सेटल कर सकते हैं किसी भी part of territory of India में, कि अगर मैं भारत के किसी भी भाग में जाके रह सकती हूँ। पंजाब वाला हरियाणा में ज़मीन लेके रह रहे हैं, ठीक है, हरियाणा वाले कहाँ जा रहे हैं, उत्तर प्रदेश में जा रहे हैं, बिहार में जा रहे हैं, वो फिर कहीं भी रह सकते हैं हम। ये हमारा Fundamental Rights है। लिमिटेशन ऑन दिस फ्रीडम में क्या है कि कुछ ट्राइबल, ट्राइबल, वो ट्राइबल एरियाज होते हैं, हम वहाँ नहीं रह सकते। जैसे कि अब किन्नौर वगैरह साइड है हिमाचल के ऊपर, वहाँ ट्राइबल एरिया, तो हम वहाँ ज़मीन लेके नहीं रह सकते, वो उनका रिस्ट्रिक्ट लग जाता है। नागालैंड साइड जैसे, तो ये मिजोरम साइड जो ट्राइब्स हैं आपकी, जो ये लिमिटेशंस है। Freedom to practice any profession, हम कोई भी प्रोफेशन की प्रैक्टिस कर सकते हैं, पर इस पे लिमिटेशन है, जैसे डॉक्टर है, लॉयर है, कुछ भी कर सकते हो आप प्रैक्टिस, पर पब्लिक इंटरेस्ट होना चाहिए। रिस्ट्रिक्शन लगा दी किस पे, ये नहीं कि आप कोई ऐसा प्रोफेशन शुरू कर दिया जो पब्लिक लोगों के हितों के खिलाफ है। मैंने बम बनाना शुरू कर दिया, मैंने बम की फैक्ट्री खोली, ये सब कुछ नहीं कर सकते। State is empower to fix certain professional technical qualification fix कर सकते हैं। अगर डॉक्टर का भी आपने प्रोफेशन शुरू कर दिया तो ये नहीं कि आप अपने तरीके से, तो जैसा रूल के अकॉर्डिंग है कि डॉक्टर के पास ये वाला सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये वाले इक्विपमेंट से वो ऑपरेशन करेगा, तो वो वो चीज़ें होनी चाहिए। उसके बाद देखो, state is empower either directly और through its owned और control corporation provide arrangement to trade business industry and other service. वो अपनी कॉरपोरेशन बना के भी वो इन सब सर्विसेज को प्रोवाइड कर सकती है। ठीक है, right to hoist national flag, कि एक केस हुआ था कि हम अपने घर के ऊपर या फिर कहीं भी फंक्शन पे नेशनल फ्लैग को फैला सकते हैं हम उसे। देखो, थ्रू अ जजमेंट डिलीवर हुई थी 23 जनवरी 2004 को। सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर करा था कि national flag at their promise है, प्रीमाइसिस होएगा, यहाँ प्रोमिसेस लिखा ना, तो इसे करेक्ट कर लो, इस premises at any time was a fundamental right of the citizen. कि आप अपनी प्रमाइसिस पे भी, जब भी हम देखते हैं ना गवर्नमेंट ऑफिस पे, प्रीमाइसिस पे भारत का झंडा लगा होता है, तो ये क्या है, एक उनका Fundamental Rights है, हम ये लगा सकते हैं। उसके बाद क्या, protection in respect of ये Article 20 है, अब 19 आपके खत्म हो गया, अब आपके पास होता है Article 20। Article 20 आपको बोलता है protection in respect of conviction of an offence, कि अगर आपको कन्विक्ट कर दिया गया उस ऑफेंस के लिए तो आपको क्या-क्या प्रोटेक्शन मिलेगी। ठीक है, देखो जो आपका Article 20 है वो किस बारे में डिस्कस सकते, डिस्कस कर रहा है, वो आपका डिस्कस कर रहा है इसमें कि अगर आप कोई ऑफेंस के लिए कन्विक्ट हो गए हो, मुजरिम आप घोषित हो चुके हो, एक होता है एक्विक्ट होता है निर्दोष और कन्विक्ट होता है कि मुजरिम घोषित हो गए हो, तो आपके कौन कौन से राइट हैं। देखो सबसे पहला क्या है, Article 20 बोलता है no person shall be punished except for the breach of law in force. मतलब कि कोई person except breach of law in course, मतलब क्या है आपका, अगर आपने लॉ के अलावा कोई क्राइम, आपको हमेशा पनिशमेंट किसके लिए मिलेगी, ऑफेंस और क्राइम के लिए मिलेगी, कोई मॉरल ऑफेंस के लिए नहीं मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल, आप कोई स्टूडेंट था, वो स्विमिंग कर रहा था, स्विमिंग कर रहा था, आपको स्विमिंग आती थी और आपने उसे नहीं बचाया, आप साइड में से जा रहे थे, चुपचाप निकल के आप चले गए स्विमिंग पूल से और वो स्टूडेंट डूब रहा था, आपको पता था इसे स्विमिंग आती है, ये मेरे को स्विमिंग आती है और ये डूब रहा है, आपने क्या करा कि बचाया नहीं उसे, तो ये नहीं कि जो दूसरा बंदा थर्ड पर्सन कह देगा कि इस, इसकी ड्यूटी थी, उसकी ड्यूटी थोड़ी थी, वो तो राहगीर था, रास्ते से निकल रहा था, तो उसने कोई ऑफेंस नहीं करा। मोरल तौर से आप नैतिक तौर से देखो तो आपको लगेगा मैंने उसकी जान नहीं बचाई, ये पाप किया, ये सब कुछ ऑल that, पर हम कोई भी सज़ा आपको मिलेगी कानून की किताब में जो लिखा है उससे बाहर आपको कोई सज़ा नहीं दे सकता, ठीक है। यहाँ आपको कोई सज़ा नहीं मिलेगी क्योंकि ये क्या है आपका ब्रीच ऑफ लॉ। आपने कोई, आप उसके कॉन्ट्रैक्टर नहीं थे, आपने उसमें कोई उसके बीच में स्टूडेंट के बीच में, और आप उसके क्या कोच नहीं थे। स्विमिंग के अगर कोच करता ये चीज़ तो उसको पनिशमेंट मिल जाती, क्योंकि वो तो उसका कोच था, उसकी बचाने की उसकी जिम्मेदारी थी। अगर वो करता तो उसे पनिशमेंट मिल जाती। अगर कोई आप राहगीर हो, आपने नहीं करा, उसकी सेव नहीं करी जान, तो आपको पनिशमेंट नहीं मिलेगी। तो इसका पहला क्या है, इसका मतलब कि no person shall be punished except for breach of law, कि लॉ की ब्रीच करने के लिए in force at the time of the commission of the offence. ये भी नहीं कि आपने आज करा है कोई क्राइम, ठीक है, आपने कोई ऐसा आज काम करा है, कल उसकी पनिशमेंट निर्धारित करी है सरकार ने, तो आज की डेट में वो क्राइम नहीं है। अगर कल पनिशमेंट आप करते, वो क्राइम करते, तो आपको कल मिलती वो पनिशमेंट। इसका मतलब कि जिस टाइम आपने वो चीज़ करी है उस टाइम वो क्राइम होना चाहिए, जब भी आपको पनिशमेंट मिलेगी। इसका मतलब ये है। No person shall be subjected, second आपका पॉइंट आ जाएगा, no person shall be subjected to punishment greater than prescribed by law, कि किसी भी पर्सन को लॉ में जैसे तीन साल की सज़ा, कोई आपको पाँच साल की सज़ा नहीं दे सकता। जितनी किताब में लिखी है आपको उतनी ही मिलेगी जितनी लॉ बुक्स में लिखी गई है। No person shall be prosecuted and punished for the same offence for more than once, कि एक से ज़्यादा बार आपको एक ही चीज़ के लिए पनिशमेंट दोबारा दोबारा नहीं मिल सकती। आपने चोरी करी, तीन साल की आपकी मैक्सिमम पनिशमेंट है, ये नहीं कि आपको छः साल बिठा सकते हैं या चोरी के लिए आपको दोबारा से जेल में बुला सकते हैं पाँच सालों बाद, एक बार जो आप पनिशमेंट काट चुके हो, एक बार ही होगी तो मतलब ख़त्म होगी सज़ा। फोर्थ पॉइंट है, no person accused of any offence, जो एक्यूज है मतलब उस, अभी उस पर जो निर्दोष है वो अभी निर्दोष नहीं कह सकते हम, एक्यूज मतलब उसमें मुकदमा भी चल रहा है, उसे कन्विक्टेड घोषित नहीं करा गया। No person accused of any offence shall be compelled to be a witness against himself, मतलब कि जिस पे अभी, अभी जिस पे क्राइम साबित नहीं करा सरकार ने, उसे कन्विक्टेड नहीं घोषित करा है, वो भी अक्यूज्ड है, उस पर भी केस चल रहा है, तो वो अपने खिलाफ विटनेस देने के लिए बाध्य नहीं है, आप उसे मजबूर नहीं कर सकते अपनी गवाही, अपने खिलाफ गवाही दे, ये ठीक है। उसके बाद आता है आपका Article 21 आपको बोलता है protection of life and personal liberty. Article 21 आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का प्रोवाइड करता है कि no individual will be deprived of his life, कि आप लाइफ से डिप्राइव नहीं हो सकते और उसकी personal liberty except according to procedure establish by law. मतलब कि क्या है कि अगर लॉ के द्वारा कोई आपकी लाइफ से डेंजर है में आ रही है आपकी, या पर्सनल लिबर्टी आ रही है तो सही है, पर वैसे आपकी कोई पर्सनल लिबर्टी को छीन नहीं सकता। फॉर एग्जांपल कोविड के टाइम में आपको कह दिया आप घर में रहोगे, तो आपकी पर्सनल लिबर्टी थी, इसमें तो आपको लगा कि मेरी पर्सनल लिबर्टी है यहाँ जाने की, मेरी लिबर्टी है, तो ये राइट ले सकते हैं प्रोसीजर इस्टेब्लिश बाय लॉ, वैसे अगर नहीं ले सकते सर जो गवर्नमेंट है। उसके बाद क्या है, राइट टू एजुकेशन मिल गया आपको आर्टिकल 21 ए में, चैप्टर 4 में इंक्लूड है, जैसे कि डीपीएसपी में कि जो 6 से 14 साल की उम्र के बच्चे हैं उन्हें फ्री एजुकेशन मिलेगी। इसमें ये है, वही है कंपलसरी एजुकेशन की बात है कि क्या-क्या मिलेगा उन्हें, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन 6 से 14, यही आपको मेन चीज़ है याद रखने वाली है। उसके बाद आता है आपके पास protection against arrest and detention against. अगर आपको अरेस्ट कोई करके लेके जा रहा है पुलिस वाला, तो आपको वहाँ आपको कौन से राइट है। अभी तो कन्विक्टेड के हमने राइट पता लगे थे आर्टिकल 20 में, अब 22 में क्या है कि कौन, अगर कोई आपको अरेस्ट करके ले जा रहा है, पुलिस ऑफिसर है या कोई भी ऑफिसर है जो कोर्ट के द्वारा जिसकी ड्यूटी लगाई गई है, अगर वो अरेस्ट करके लेके जा रहा है तो आपके वहाँ कौन से राइट बनते हैं। आर्टिकल 22 क्या बोलता है, अरेस्टेड पर्सन जो अरेस्ट करा गया इमीडिएटली आफ्टर अरेस्ट उसको बता दें, जैसे ही आपने उसे अरेस्ट करा पुलिस ऑफिसर की ड्यूटी बनती है कि उसे उसके बारे में बताए वो किस जुर्म के लिए उसे अरेस्ट किया गया है। ऐसे नहीं हम उसे गाड़ी में बिठा के पुलिस स्टेशन ले जाएँगे, जैसे ही उसे अरेस्ट करा है उसी टाइम बताएँ आप इस जुर्म के लिए आपको अरेस्ट करा जा रहा है। द अरेस्टेड सेकेंड है, arrested person will have the right to get advice from an advocate of his choice. अगर कोई इंसान को अरेस्ट कर लिया गया है किसी पर्सन को, तो उसके पास चॉइस है अपने पसंद के एडवोकेट से जाके कंसल्ट ले सकता है, वो एडवाइस ले सकता है। The advocate will represent the case of the arrested individual. जो एडवोकेट होगा वो अरेस्टेड इंडिविजुअल का केस को रिप्रेजेंट करेगा कोर्ट में। ये पुलिस वाले ये नहीं बोल सकते कि आपको एडवोकेट से पूछने का अधिकार नहीं है, ये उसका फंडामेंटल राइट है, ठीक है। थर्ड आपके बात है the arrested individual will be presented before the nearest magistrate. Arrest के 24 घंटे के अंदर अंदर उसे नियर के जो मैजिस्ट्रेट है वहाँ उसको पेश करना है, 24 घंटों के अंदर अंदर, उससे ज़्यादा लेट नहीं हो सकते। और अगर 24 घंटों के बाद पेश करना तो मैजिस्ट्रेट की परमिशन चाहिए होती है। But the above cited protection जो है आपके कुछ लिमिटेशन है। अगर सोचो मेरी किसी एलियन एनिमी क्या होता है, एनिमी एलियन, एलियन होता है कि फॉरेनर, एनिमी मतलब कि जिसके साथ मेरी लड़ाई चल रही है वो मेरा दुश्मन है। फॉर एग्जाम्पल आज मेरी लड़ाई हो जाती है पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान का कोई बंदा आके मैं उसे अरेस्ट कर लेती तो वो मेरी उसके साथ अभी लड़ाई चल रही है, वॉर चल रही है। सोचो मेरी, अ, चाइना के साथ वॉर होगी, अब चाइना का कोई सोल्जर यहाँ आ गया या फिर कोई भी इंसान है, मैंने उसे अरेस्ट कर लिया तो वो क्या कहलाया जाएगा, एनिमी एलियन। एनिमी एलियन को ये राइट्स नहीं मिलते, ठीक है। Person detain under the preventive detention law, अगर कोई प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ के अंदर बॉम्ब बूम के अंदर पकड़ा गया तो उसको भी ये राइट नहीं मिलते, ये आपकी एक्सेप्शन है, ठीक है।
उसके बाद देखो क्या है, आर्टिकल 23 आपको बोलता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, कि आपकी कोई शोषण नहीं कर सकता, किन की नहीं कर सकता। देखो आर्टिकल 23 बोलता है prohibition of traffic in human beings and forced labour, कि आप ट्रैफिकिंग नहीं कर सकते, इंसानों को बेच नहीं सकते। एक केस भी आया था कि ओ एल एक्स पे एक, अ, हस्बैंड ने अपनी वाइफ की फ़ोटो डाल दी थी, बेच रहा था, तो उस पर यह लग गया था चार्जेस, उस पर आर्टिकल 23 का वॉयलेशन था ये, कि हम क्या नहीं कर सकते, ट्रैफिकिंग नहीं कर सकते। जब भी रेड वगैरह पड़ती है पुलिस वालों की कि ट्रैफिकिंग तो नहीं हो रही, बच्चों की, अ, तस्करी वगैरह जिसे बोलते हैं। और फोर्स, आप फोर्स लेबर नहीं करा सकते, बंधुआ मजदूरी नहीं करा सकते कि स्टैंप लगा के आप उनसे फ्री में काम कराए जा रहे हो, ये भी बैन है इंडिया में। ना फोर्स लेबर करा सकते हो आप, ना किसी को हम तस्करी कर सकते हैं किसी भी ह्यूमन बींग्स की। जानवरों की तो देखो इतना सुना है, वैसे एनिमल लॉ भी बन गया, पर ह्यूमन बींग्स के लिए यहाँ लिख रखा है कि हम बेच खरीद नहीं सकते ह्यूमन बींग्स का, ठीक है। No individual will be force to do any job against it, और वो हम इसी इंडिविजुअल को फोर्स नहीं कर सकते कोई ऐसा काम करने के लिए उसकी विश के लिए, ठीक है। प्रोविजन ऑफ कंपल्सरी सर्विस है अंडर, जैसे क्या कह दिया गया ना कि हम किसी इंसान को उसकी विश के अकॉर्डिंग काम नहीं करा सकते, तो आर्टिकल 23 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है the state can force people public purpose. State जो है ना आपकी इंडियन गवर्नमेंट है, वो लोगों को फोर्स कर सकता है कि पब्लिक पर्पस के लिए आप ये काम करो। अब सोचो डीमोनेटाइजेशन जब हुई थी तो बैंकों के जो एम्प्लॉयज थे उनको दस दस ग्यारह ग्यारह बजे तक बैंकों में बैठना पड़ रहा था। वो कहते हैं ये तो हमारी जॉब विश के अगेंस्ट है, हम तो जा रहे हैं काम छोड़ के। वो ऐसे नहीं कर सकते, पब्लिक पर्पस के लिए है, ज़रूरी काम है वहाँ, तो स्टेट उन्हें लॉ बना के कर सकती है, वैसे कोई इंडिविजुअल नहीं कर सकता किसी का जोर ज़बरदस्ती। आर्टिकल 24 बोलता है प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड लेबर, किसी से आप बाल मजदूरी नहीं करा सकते। Article 24 of Indian constitution children below the age of 14 year, 14 साल से कम उम्र के बच्चे से आप फैक्ट्रियों में नहीं काम करा सकते, माइन में नहीं काम करा सकते, डेंजर प्लेसेस में, जैसे चूड़ी बनाने वाली फैक्ट्री में कंच उनकी आंखों में चला जाता था, अंधेरे में वो बैठ के, अ, बनाते थे, तो ये है चाइल्ड लेबर है, तो ये इलीगल है, हम उससे काम नहीं करा सकते, ठीक है। अगर आपको कहीं भी चाइल्ड लेबर, जैसे लाइट्स पॉइंट्स पे उन पे गुब्बारे बेचने के लिए लगा देते हैं उनकी ड्यूटी, ये सब कुछ नहीं कर सकते हम, चाइल्ड लेबर के अगेंस्ट है लॉ। अगर आपको ऐसा कोई मिलता है तो चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर है 1091 पे आप कॉल करके इन्फॉर्म कर सकते हो कि हमारे इस एरिया में, चाहे आप पंजाब के हो, हिमाचल के हो, हरियाणा के हो, यहाँ चाइल्ड लेबर हो रही है। जो ह्यूमन राइट कमीशन वाले, जो चाइल्ड राइट्स वाले होते हैं ना, वो उन बच्चों को फिर रेस्क्यू कर लेते हैं। ये लॉ बना दिया गया फिर उनको, क्योंकि उनका क्या है, 6 से 14 साल पढ़ने की उम्र है उनकी, उनकी एजुकेशन देने की उम्र है, ये उनसे काम ना कराया जाए, इसलिए तो ये उनका Fundamental Rights है। अगर आप उनके फंडामेंटल राइट बचा पा रहे हो तो इसमें बहुत अच्छी बात है। अब आर्टिकल 25 से एटीन, अ, 28 बोलता है राइट टू रिलीजियस फ्रीडम, कि आपको क्या है, अपना कोई धर्म अपनाने की, धर्म को फॉलो करने की, उसको प्रैक्टिस करने की आपको फ्रीडम है। आर्टिकल 25 बोलता है freedom to profess and propagate any religion, कि आप प्रोफेस कर सकते हो, प्रोपोगेट उसे आगे फैला सकते हो अपने रिलीजन को। Article 25 of the Indian constitution क्या बोलता है, every individual has a right to freedom of conscience की है, किस चीज़ के लिए प्रोफेस बताना, प्रैक्टिस करना एंड प्रोपोगेट मतलब आगे लोगों को बताना any religion of his choice, वो रिलीजन किसी भी चीज़ का हो सकता है। इसके ऊपर भी देखो लिमिटेशन है, वो कौन कौन सी है, the right to freedom of religion can not be enjoyed against public peace, morality and interest of people at large. ये नहीं कि आप, अ, कह रहे हो ये मेरा रिलीजन में है तो आप बलियां दे रहे हो इंसानों की, इंसान को सेक्रीफाइस करो, ये सब कुछ नहीं कर सकते, अपने आप को मार रहे हो, ये सब कुछ अलाउ नहीं है। या पब्लिक इंटरेस्ट में होना चाहिए। ये नहीं कि आपने किसी जानवर को उठाया, आप रोड के बीच में उसे काटना शुरू कर दो या अपने आप को आप टॉर्चर कर रहे हो, ये रिलीजियस फ्रीडम के ऊपर लिमिटेशन, आप ये नहीं कर सकते। The state is empowered to legislate in order to limit, legislate कर देता है कि स्टेट क्या कानून बना सकता है इन सब चीज़ों के लिए, political aspect of, economic aspect, financial aspect पे रिलीजन के, ठीक है। The state can also legislate with objective social welfare और प्रोग्रेस के लिए, मतलब कि स्टेट कानून बना सकता है इनके लिए। उसके बाद देखो क्या है, freedom to manage religious affair. Article 26 बोलता है कि आप अपने रिलीजियस अफेयर्स को भी मैनेज कर सकते हो। कैसे, कैसे कर सकते हो आप अपने रिलीजियस अफेयर्स को? To establish and administration institutions for religious and charitable purposes. आप चैरिटेबल पर्पसेस के लिए इंस्टीट्यूशन बना सकते हो अपने नाम से, रिलीजन के नाम से खोल के। रिलीजियस अफेयर्स अपने आप देमसेल्फ मैनेज कर सकते हो, एक्वायर कर सकते हो movable and immovable property in the name of religion, मतलब ट्रस्ट के नाम पे ज़मीन ले ली है, हिंदू सनातन धर्म मंदिर बनाने के लिए ज़मीन ले ली, मूवेबल प्रॉपर्टी भी ले सकते हो, इमूवेबल प्रॉपर्टी भी ले सकते हो, और इन सब प्रॉपर्टी को आप लॉ के अकॉर्डिंग एडमिनिस्टर भी कर सकते हो। जैसे ट्रस्ट वगैरह चला लेते हैं, गुरुद्वारा ट्रस्ट बना हुआ है, ठीक है, और उसके बाद हिंदुओं का ट्रस्ट बनाए होते हैं, मंदिरों के ट्रस्ट होते हैं, तो ये किसके अंडर ट्रस्ट वगैरह फॉर्म कर रहे हैं? आर्टिकल 26 इन्हें एम्पावर करता है कि आप ट्रस्ट बनाओ, ट्रस्ट के अंदर प्रॉपर्टी खरीदो, वेलफेयर करो अपना, और पर ये सब चीज़ें होनी चाहिए पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर होनी चाहिए चीज़ें, और लॉ के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, कोई इलीगल चीज़ नहीं होनी चाहिए। जो भी लॉ के अकॉर्डिंग नहीं होगी वो चीज़ इलीगल कहलाई जाएगी। हमने यहाँ नैतिक अनैतिक चीज़ नहीं देखनी, यहाँ हमने देखना है लीगल या इलीगल, ठीक है। Freedom not to pay taxes for the promotion of any particular religion. Article 27 बोल रहा है कि अगर आपने कोई रिलीजन को प्रमोट करना है तो आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। जब भी जो रिलीजियस मूवीज होती हैं उन पे टैक्स नहीं लगता है। उसके बाद आर्टिकल twenty one A twenty eight clause one बोलता है no religious instruction in government educational institution. जो गवर्नमेंट स्कूल होते हैं, कभी वहाँ देखा आपने कि वहाँ प्रार्थना कौन सी लगाई जाती है?
जैन स्कूल होएगा अगर सोचो कोई तो वहाँ जैनियों की प्रार्थना लगेगी, क्रिश्चियन स्कूल होएगा तो वहाँ कोई क्रिश्चियन मशीनरी वाली जो प्रेयर्स होंगी वो च-, चालू होंगी। अगर कोई गवर्नमेंट है, सोचो आप गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े हो या गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़े हो, तो वहाँ का इतना मेरे को आइडिया नहीं, पर वहाँ की जो प्रेयर्स होती हैं वो किसी पर्टिकुलर रिलीजन के बेस पे नहीं होती हैं। अ, जैसे मेरा स्कूलिंग था वो रिलीजियस, अ, था, एक पर्टिकुलर रिलीजन पे था, तो हमारे को उन्हीं की प्रेयर्स थी। तो मेरे को इस चीज़ का आइडिया कि रिलीजन जो होते हैं, स्कूल होते हैं जो एक पर्टिकुलर रिलीजन के बेस पे चल रहा होता है स्कूल, तो वहाँ जैसे कॉन्वेंट स्कूल है या क्रिश्चियन मिशनरी वाले जो स्कूल होते हैं, तो उनकी प्रेयर्स जो हैं जीसस से रिलेटेड है, उनकी प्रेयर्स मॉर्निंग इवनिंग जो नाइट पे उनकी प्रेयर्स वैसी ही होंगी। अ, स्कू-, स्कूल ऑफ होएगा जब लंच ब्रेक पे उनकी प्रेयर्स होती है। पर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में ऐसा सब कुछ सिस्टम नहीं होता है, वहाँ प्रमोशन अलाउड नहीं है, क्योंकि इंडिया क्या एक सेकुलर कंट्री है। जैसे हमने प्रियम्बल में पढ़ा था, इंडिया की सरकार किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन को फेवर नहीं करती है, पर हर रिलीजन को प्रोटेक्ट करने के लिए लॉ बना रखे हैं कि कोई भी किसी का भेदभाव नहीं होगा, पर एक रिलीजन को प्रमोट नहीं करती। जब भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में किसी एक रिलीजन को बढ़ावा नहीं दिया जाता। उसके बाद इन प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में religious education not against the will. Private में भी बोला किसी के अगेंस्ट उसके विल. एक केरला में केस आया था, कहते कि, आ, मुस्लिम से वो कि हम ये प्रेयर नहीं करेंगे, ऐसी कुछ केस आया था 2016-17 की बात है। तो यही Article 28 के हल-, हवाले से उन्होंने कहा था, Article 28 क्लोज थी कि प्राइवेट अगर बाकायदा इंस्टीट्यूशन प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, पर हम किसी की इच्छा के विरुद्ध उनसे वो प्रेयर नहीं बुलवा सकते, ये एक बात हुई थी। उसके दो कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स होते हैं Article 29 और 30। Article 29 क्लॉज 1 बोलता है कि protection of interest of minorities. सबसे पहली बात हमें पता होनी चाहिए माइनॉरिटीज़ कौन होती है। मेजोरिटी है इंडियन, इंडिया के अंदर मेजोरिटी किसकी है, हिंदू की है। माइनॉरिटी 6-2% है, मुस्लिम माइनॉरिटी में आते हैं। तो इनकी प्रोटेक्शन के लिए भी Fundamental Rights हैं कि इनके साथ भेदभाव ना हो। जैसे according to Article 29 clause 1 of the constitution, the citizens of India living in any part of the country, country किसी भी पार्ट में रह रहे हैं, having been the given the right to protect their interest regarding language, script and culture, वो अपना प्रोटेक्ट कर सकते हैं। जैसे नॉर्थ ईस्ट वाले अपनी लैंग्वेज को, अपने स्क्रिप्ट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। Freedom to get admission in educational institution, वो उन्हें फ्रीडम है कि वो किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में जाके एडमिशन ले सकते हैं। Right of minority to establish, वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन भी खोल सकते हैं। जैसे Sikh educational institution, Aligarh Muslim university बना दी गई, तो ये अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन भी खोल सकते हैं। No discrimination while giving grants, Article 30 clause 2 बोलते हैं कि अगर इन्हें ग्रांट्स वगैरह दे रही है सरकार तो इनके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, ठीक है। अब आपके पास आते हैं राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। अगर आपके कोई भी राइट इन्फ्रिंज होते हैं तो आपके पास क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज का राइट है, Article 32।
आपके क्या बोलते हैं। देखो these rights given in the constitution, जो आपके आर्टिकल दे दिए गए हैं ना 14 से लेके ये जो आपको 30 तक दिए गए आर्टिकल 30, 31 तक, इनकी प्रोटेक्शन कौन करता है? जुडिशरी करती है। अगर आपका कोई भी राइट छीनने की कोशिश करता है तो आप कहाँ जाते हो? कोर्ट्स के अंदर जाते हो, आइदर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट। चाहे आप सुप्रीम कोर्ट में जाओगे चाहे आप हाई कोर्ट में जाओगे इनकी प्रोटेक्शन के लिए। अगर आप सुप्रीम कोर्ट जाते हो तो आर्टिकल 32 बोलता है, अगर हाई कोर्ट जाओगे आप तो आर्टिकल 226 होता है इसके लिए। ठीक है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, देखो आर्टिकल 32 क्लॉज 1 बोलता है कॉन्स्टिट्यूशन का that citizen can approach the Supreme Court of India by due process of law for the implementation of fundamental right. Implementation किन के लिए जाएंगे वो आर्टिकल 32 में? इंप्लीमेंटेशन ऑफ fundamental rights की इंप्लीमेंटेशन के लिए जाएंगे। आर्टिकल 32 क्लॉज 2 बोलता है कि सुप्रीम कोर्ट रिट्स इशू करते हैं 5 तरह के इनकी प्रोटेक्शन के लिए। कौन कौन से रिट्स हैं, इनके नाम आपको पता होने चाहिए, या हमेशा ही एग्जाम में आती आती हैं आपके, चाहे 2 मार्क्स का क्वेश्चन क्यों ना, ये आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के स्टूडेंट हो, political science के स्टूडेंट हो, ये रिट्स आपको टिप्स पे पता होनी चाहिए। कौन कौन सी है? Habeas corpus, mandamus, prohibition, quo warranto और सर्टियोरारी। ठीक है, इनके आगे हम एक्सप्लेन भी पता होना चाहिए इनका मतलब क्या होता है। हेबियस कॉर्पस है, इलीगल डिटेंशन नहीं कर सकते, ठीक है, मैंडमस है, प्रोहिबिशन है, कोवरांटो है और सर्टियोरारी है। उसके बाद देखो बोला गया कि आर्टिकल 32 clause 3 of the constitution, the Indian parliament can empower any court to issue notice within its jurisdiction. Indian parliament किसी भी कोर्ट को एम्पावर कर सकती है उसकी ज्यूरिडिक्शन में without infringing और influencing the power of Supreme Court of India, कि आप नोटिस इशू करवा सकते हो। According to article 32 clause 4 बोलता है of the constitution, the state can not suspend the right to constitutional remedy except in cases provided. अब जो स्टेट है वो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज का राइट नहीं छीन सकता, ये भी बोला गया आर्टिकल 32 क्लॉज 4 में। और बी आर अंबेडकर ने बहुत अच्छी बात बोली थी, आर्टिकल 32 क्या है? Soul of the constitution and the very heart of it. उसका दिल है कॉन्स्टिट्यूशन का, हार्ट क्या और सोल क्या है? आर्टिकल 32 है, ये आपको पता होना चाहिए। ये रिट्स हैं आपकी, ठीक है, ये आपकी डिफरेंट डिफरेंट रिट्स हैं, ये हम डिस्कस करेंगे, अभी कर लेते हैं। देखो रिट ऑफ हेबियस कॉर्पस है कि let us have the body under this writ. इसमें क्या होता है, the courts can order the government official to present in the form in the court any person who has been arrested by them. कि अगर कोई इंसान को अरेस्ट कर दिया गया तो उसको कोर्ट में पेश करना है, इलीगल डिटेंशन हम किसी की नहीं कर सकते। ये होता है आपका हेबियस कॉर्पस। मैंडमस मतलब क्या है? We command. इसका मतलब क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट डायरेक्ट कर सकते हैं किसी स्टेट ऑफिशियल को, इंस्टीट्यूशन को, लोअर कोर्ट को कि आपकी ड्यूटी बनती थी लॉ के अकॉर्डिंग ये काम करने की और आप ये काम नहीं करा तो इस काम को करो। ये कमांड देने का काम होता है मैंडमस का। प्रोहिबिशन है किसी चीज़ को रोकना, आप अगर किसी की जुरिडिक्शन में नहीं है सोचो ये काम और उसने वो काम कर दिया तो कोर्ट इस पर प्रोहिबिशन की रिट लगा के उसे रोक सकती है। देख भी सकते हैं डिबार टू डिबार मतलब कि रोकना। Thus by the issuance of the writ the high court of a state can prohibit कर सकता है लोअर कोर्ट को state official from doing some work जो उसकी जुरिडिक्शन में नहीं है, वही बात है, ठीक है। Quo warranto by by what reason, मतलब व्हाट इज योर अथॉरिटी, किस रीजन से आपने ये काम करा। अकॉर्डिंग टू दिस रिट, इस रिट का क्या काम होता है, हाई कोर्ट आस्क कर सकता है किसी इलेक्टेड मेंबर से और नॉमिनेटेड ऑफिशियल से, जैसे एमएलए से, एमपी से, कि आपने पोजीशन कैसे एक्वायर करी। The official can be debarred from using the state force discharging the duty till the court gives it decision. जैसे कोई एमपी एमएलए है और हम उससे पूछ सकते हैं कि आपने के पास ये अथॉरिटी कैसे आई, किस रीजन से आई, उसे बताना पड़ेगा। Writ of certiorari to be fully inform, inform करने का अधिकार है। इस रिट के अकॉर्डिंग क्या बोलता है, high court can summon the record file of a case from a lower court, कि लोअर कोर्ट से हाई कोर्ट कोई भी फाइल मंगवा सकता है क्योंकि उसे इंफॉर्मेशन का अधिकार है, इसे बोलते हैं certiorari, and can order the latter court to suspend its proceeding there. इसका मतलब यही है, सर्टियोरारी का मतलब कि कोर्ट को इन्फॉर्म होना चाहिए, हाई कोर्ट मांग सकता है लोअर कोर्ट से। उसके बाद क्यो वारंटो क्या है आपका, किस अथॉरिटी से आपके पास ये काम करने की आपके पास क्षमता थी। ये प्रोहिबिशन है कि आपकी जुरिडिक्शन से ज़्यादा तो नहीं आपने यूज़ कर ली पावर्स। मैंडामस मतलब क्या कि हम कमांड कर रहे हैं कि आपको ये काम करना था आपने नहीं करा। हेबियस कॉर्पस है कि आप किसी को इलीगली डिटेन नहीं कर सकते, ज़्यादा देर रख नहीं सकते, उसके, उसके राइट्स को नहीं इन्फ्रिंज कर सकते हम। ये आपका हेबियस कॉर्पस है कि लेट द बॉडी हैव. ये हमने रिट्स डिस्कस कर ली और जो बाकी का जो चैप्टर है ये थोड़ा जो इम्पोर्टेंट पार्ट था हमने डिस्कस कर लिया। अब आपका आया था position of right to property का क्या से था कि पहले आपका राइट टू प्रॉपर्टी भी फंडामेंटल राइट था, पर अब फंडामेंटल राइट नहीं रहा, वो क्यों नहीं रहा, कौन कौन सी अमेंडमेंट हुई, किन केस के चक्कर में इसको हटा दिया गया, तो ये सब चीज़ें हम डिस्कस कर लेंगे। उसके प्रिवेंटिव डिटेंशन आगे हमने जो पढ़ा था उसका मतलब है वो बता दिया गया है इसमें, उसका वही क्रिटिसिज्म है, इसको चैप्टर को बस बढ़ा दिया गया है कि ये फंडामेंटल राइट्स एब्सोल्यूट होते हैं कि नहीं होते, नहीं होते हैं, क्यों नहीं होते, तो हम ये अपने नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस कर लेंगे। जो आपके फंडामेंटल राइट्स थे ना वो हमने सारे डिस्कस कर लिए हैं और रिट्स भी डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपको फिर भी कोई डाउट आता तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो। Thank you very much.